hello students welcome to physics lab और इस वीडियो में हम सीखने जा रहे है अबाउट एम रहे हैं डॉक्टर के पाथ जाते हैं आपने काफी बार सुना होगा कि इसका MRI कराना पड़ेगा आपको तो वह MRI क्या होता है अबर्डिंग फिजिक्स आप लोग लोग लाइक करें शिस्क्राइब करें और चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इन इस वीडियो वीडियो वीडिस्कास आवाउट थे स्टेख MRI से पहले हमारी बात को बता देते हैं के हमारी बॉडि में भी दो पार्ट ऐसे है जहांपर थोड़ा ही लेकिन wollte अशनी दो जगा यहांपर magnetic field produce होता है वो कौन-कौन सी जगह है फॉस्स इस ब्रेन हमारी ब्रेन हमारा ब्रेन और हमारा हर्ड दोनु जगह थोड़ा सा इसके पहले में आपको एक बार बता है मारे स्टेंट्पोर्ड मैगनेटिक रिजोनेंस इमेजिंग मैगनेटिक रिजोनेंस इमेजिंग होती है और यह क्या चीज़े इसमें हम एक स्कैनर के अंदर भेजा जाता है जिसे हमारे हर्ड पर ब्रेन पर या सभी जगह मैगनेटिक फीड लाइंस को एंटर कराते हैं और वो सब इसको इलेक्रिक सिगनल्स में चेंज करकर एक स्क्रीन पर मोनोटाइज करके दिखा देती है उस स्क्रीन पर हमें अपने बॉड़ी के इंटर्नल पार्ट की स्ट्रक्चर मिल दिये तो इस स्ट्रक्चर में कोई भी अगर हमारे पार्ट में टिशू है किसी तरह का या कोई ओवर चीज निकली हुई है या कुछ ऐसी चीज़े जो करके डॉक्तर को कफी हैप मिलती है हमारी पूरी बोड़ी के बारे में चाले के तो MRI stands for Magnetic Resonance Imaging this is a very important discussion for the 10th standard and watch our videos and in the next video we will discuss about fly wings right and on the left and road thanks for subscribers like us watching our video thank you very much